Hello everyone, welcome to my YouTube channel. आप सभी का स्वागत है हमारे आज के इस वीडियो में। और फ्रेंड्स, बात करेंगे Ntpc रिजल्ट को लेकर। सुबह से मैं बहुत सारे वीडियो देख रहा हूँ, जो भी नया वीडियो आ रहा है यूट्यूब पर किसी भी बड़े टीचर का या जो भी कुछ अपडेट आ रहा है, तो यहाँ पर देखने से ऐसा लग रहा है कि Ntpc रिजल्ट को लेकर भी दो पक्ष बने हुए हैं। एक पक्ष ऐसा है जो ये मानता है कि रिजल्ट में जेन्युइनली कोई गड़बड़ी है, रिजल्ट प्रॉपर नहीं बना है। वहीं एक दूसरा पक्ष है, उस पक्ष में कुछ स्टूडेंट हैं और बेसिकली वही स्टूडेंट है जिनका सिलेक्शन हो चुका है या कुछ टीचर्स भी हैं जो ये बात मानते हैं कि जो Railway है उसने वही सारी चीज़ें की हैं जो उसने नोटिफिकेशन में दी थी और इसमें कुछ भी गड़बड़ी नहीं है। तो दोनों पक्ष को थोड़ा सा क्लियर करने की कोशिश करेंगे, कौन यहाँ पर सही है कौन गलत है। साथ ही यहाँ पर जो है क्या रिजल्ट में संशोधन हो सकता है, क्या ऐसा संभव है, और फिलहाल का जो हालात है उसको देखते हुए, जैसे इलेक्शन भी है और सीबीटी टू भी नज़दीक है, सारी चीज़ों को देखते हुए थोड़ा सा एनालिसिस करेंगे कि क्या रिजल्ट में कुछ चेंजेस आ सकते हैं, क्या रिजल्ट फिर से जारी किया जा सकता है। साथ ही यहाँ पर जो Group d वाले स्टूडेंट हैं उनके लिए भी आ, थोड़ा सा कुछ मैं बोलना चाहूँगा कि अपना टाइम बिल्कुल भी वेस्ट वो लोग ना करें। और उसके बाद जो है कुछ चीज़ें भी आपको दिखाऊंगा, तो वीडियो आपको कंप्लीट देखना है, छोटा सा वीडियो रहेगा, काफ़ी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। और अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। तो सबसे पहले बात करते हैं कि क्या आपका जो रिजल्ट है Ntpc का, क्या वो रिवाइज हो सकता है, क्या उसमें चेंजेस हो सकते हैं। देखिए, अगर हम बात करते हैं पास्ट की, मतलब पास्ट में कई बार ऐसा देखा गया है कि रिजल्ट में अगर कुछ गलतियां होती थी, कुछ गड़बड़ी होती थी, तो उसमें चेंजेस करना बिल्कुल संभव है। तो क्या यहाँ पर भी संभव है? तो अगर इसको थोड़ा सा प्रैक्टिकल तौर पर देखा जाए और पास्ट में हुई घटनाओं के आधार पर इसको देखा जाए तो बिल्कुल ये पॉसिबल है, रिजल्ट में आपके चेंजेस हो सकते हैं। लेकिन वो चेंज तब होंगे जब Railway इस बात को मानेगा कि उनके रिजल्ट में कोई गलती है। फिलहाल Railway ये बात नहीं मान रहा है, जिस तरह से क्लैरिफिकेशन का नोटिस दिया है और ये बात बोली है कि हमारे रिजल्ट में कोई दिक्कत नहीं है और सारी जो नोटिफिकेशन में चीज़ें थी वो उन्होंने वहाँ पर दिखाई है कि हमने बीस गुना अभ्यर्थी लिए हैं। अब यहाँ पर प्रॉब्लम क्या है मैं आपको बताता हूँ। कुछ लोग यहाँ पर प्रॉब्लम को समझ नहीं पा रहे हैं और जो लोग नहीं समझ रहे हैं वो ये बात बोल रहे हैं कि रिजल्ट प्रॉपर नहीं है। देखिए, अगर आप लोगों ने आरआरबी जेई का एग्जाम दिया होगा तो वहाँ पर भी कुछ ऐसा ही था, उसमें भी एक प्री एग्जाम था, उसके बाद मेंस एग्जाम था, लेकिन वहाँ पर ऐसी चीज़ें देखने को नहीं मिली थी। अब यहाँ पर प्रॉब्लम क्या है मैं आपको बताता हूँ। जैसे इन्होंने क्या किया है, मान लीजिए एक स्टूडेंट ने नाइन्टी सिक्स मार्क आ गए उसके Normalization होने के बाद, Normalization कितना हुआ वो एक अलग बात है, लेकिन उसके मार्क्स यहाँ पर नाइन्टी सिक्स आ गए हैं। अब उसके नाइन्टी सिक्स मार्क्स जब आ गए हैं तो बिल्कुल यहाँ पर ऑब्वियस सी बात है कि वो हायर लेवल की कट ऑफ को क्लियर करेगा, यानी कि मान लीजिए उसने लेवल सिक्स की कट ऑफ को क्लियर कर लिया। अब इन्होंने Railway ने क्या किया है, उसका नाम जो है लेवल सिक्स वाली लिस्ट में भी दे दिया, फाइव में भी दे दिया, फोर में भी दे दिया, टू में भी दे दिया, थ्री में भी दे दिया, इन्होंने उसका नाम सभी लिस्ट में दे दिया, यानी कि वो एक ही स्टूडेंट पांच जगह गिना गया है। अब Railway के आधार पर अगर देखा जाए तो उसने पूरे जो है बीस गुना अभ्यर्थी लिए हैं, यानी कि सात लाख लिए हैं, लेकिन वो एक स्टूडेंट वहां पर पांच बार काउंट हो रहा है। जबकि इनको करना क्या चाहिए था, एक सिंपल इसका एक स्टैंडर्ड तरीका ये था कि यहाँ पर जैसे वो सिक्स्थ लेवल की कट ऑफ को क्लियर कर रहा था, सिर्फ उसको एक लिस्ट में रखना चाहिए था सिक्स वाली में, उसकी जगह पांच स्टूडेंट और लेने चाहिए थे। अब उसके बाद क्या था, जब सीबीटी टू एग्जाम होगा, सीबीटी टू में उसके मार्क्स जितने आते उसके आधार पर यह बताना चाहिए था कि भाई ये लेवल सिक्स, लेवल फाइव और इतनी पोस्ट में क्लियर कर रहा है। तो ये जो काम इनका सीबीटी टू के बाद होना था, ये इन्होंने सीबीटी टू से पहले ही कर दिया। मेन प्रॉब्लम यहाँ पर आई है, इसीलिए यहाँ पर बहुत अच्छे मार्क्स वाले स्टूडेंट भी सेलेक्ट नहीं हुए हैं, अस्सी अस्सी नंबर वाले जो स्टूडेंट हैं वो घर पे बैठ गए हैं। अब एक बात तो सोचने की है कि किसी एग्जाम के अगर प्री में ही नब्बे या पिचानवे अगर कट ऑफ जाती है तो अस्सी नंबर वाले की वहां पर क्या गलती है। अस्सी नंबर कोई छोटा मोटा स्कोर नहीं होता है, अगर आपने कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स दिए होंगे आपको पता होगा अस्सी नंबर एक बहुत अच्छा स्कोर माना जाता है।
बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जो अस्सी नंबर लाने के बाद भी बाहर हैं। तो मेन प्रॉब्लम मैंने आपको बताई है, कुछ लोग उसको समझ पा रहे हैं, कुछ उसको समझ नहीं पा रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने आपको बिल्कुल सिंपल लैंग्वेज में समझाया कि रिजल्ट में प्रॉब्लम सिर्फ इतनी ही है। ऐसा नहीं कह रहे कि उनको जो है रिजेक्ट किया जाए या Normalization में नंबर इतने बड़े हैं, वो मैटर एक अलग है। Normalization तो एक आप कह सकते हैं बिल्कुल अनएक्सपेक्टेड सी चीज़ है, इसमें तो किस्मत काम करती है। अगर आपकी किस्मत अच्छी है तो आपके नंबर बढ़ेंगे, अदरवाइज आपके नंबर नहीं बढ़ेंगे। तो Normalization को तो अलग रखते हैं, लेकिन ये प्रॉपर इन्होंने तरीका यहाँ पर यूज़ नहीं किया है। तो रिजल्ट में संशोधन होना चाहिए, मेरे आधार पर बिल्कुल ये होना चाहिए, लेकिन होगा या नहीं होगा ये फ्यूचर के बारे में हम नहीं कह सकते हैं। हो सकता है स्टूडेंट का ज़्यादा प्रेशर बनेगा, टीचर्स का प्रेशर बनेगा, तो शायद इसमें जो है कुछ चेंजेस किए जाएँ। अभी से कुछ भी कहना इसके लिए सही नहीं है। बाकी जो है इसके लिए प्रोटेस्ट वगैरह स्टार्ट हो चुके हैं। और उसके बाद यहाँ पर हम थोड़ा सा बात कर लेते हैं। अगर देखिए इसी तरह से रिजल्ट आपका बनता है जिस तरह से इन्होंने बनाया है, तो डेफिनेटली यहाँ पर फ्यूचर में वैकेंसीज खाली जाएंगी, क्योंकि देखिए जिसे पांच सीट पर इन्होंने अलॉट किया है, पांच लेवल में उसको सेलेक्ट किया है, उसको एक ही पोस्ट मिलेगी, चार पोस्ट वो खाली छोड़ेगा। कहीं ना कहीं कुछ पोस्ट यहाँ पर खाली जरूर जाएंगी। अब वो पोस्ट जो खाली जाएंगी, अगर ये बाकी स्टूडेंट को फिर से बुलाते हैं तब भी एक स्टूडेंट को कम से कम दो साल इंतजार करना पड़ेगा। अगर उनको नेक्स्ट वैकेंसी में एड ऑन करके जो है अगली वैकेंसी में निकाला जाता है, फिर से वहाँ पर जो है स्टूडेंट तैयारी करेगा, तो कहीं ना कहीं छात्रों के हित में ये चीज़ें नहीं है, ठीक है। साथ ही अब मैं Group d वाले के बारे में थोड़ा सा बोलना चाहूँगा कि जो Group d वाले स्टूडेंट है जिनका मेन फोकस सिर्फ Group d पर ही है, वो यहाँ पर सबसे ज़्यादा डिमोटिवेट हो गए हैं ये कट ऑफ देखकर। तो उनको मैंने कल भी यही सलाह दी थी, आज फिर से ये सलाह दूंगा कि अपना टाइम बिल्कुल भी वेस्ट ना करें। आप लोगों के लिए गोल्डन चांस है। Ntpc में जो हो गया ठीक है, अगर आपका फोकस सिर्फ Group d पर है तो पढ़ाई करो, मॉक टेस्ट लगाओ ज़्यादा से ज़्यादा, और बिल्कुल अपनी तैयारी को इतनी अच्छी रखो कि आपका सिलेक्शन कोई भी ना रोक पाए। अपना हंड्रेड परसेंट दे दो, बाकी देखो Railway में क्या होता है क्या नहीं होता है, तो फ्यूचर की बात है। उसके बाद बात करते हैं कि Ntpc वाले जो है कल प्रोटेस्ट कर रहे हैं, मतलब Ntpc के जो स्टूडेंट है उनके लिए प्रोटेस्ट हो रहा है। यहाँ पर आ, कल अट्ठारह जनवरी को जो है सुबह ग्यारह बजे से हैशटैग आप लोग देख लीजिए R R B N T P C underscore one student underscore one result, ये हमारा हैशटैग यहाँ पर है। और सभी टीचर्स की जो मीटिंग हुई थी उसमें यही डिसाइड हुआ है। और बिल्कुल टेंशन वाली कोई बात नहीं है, जिनके अस्सी अस्सी नंबर हैं, पचहत्तर नंबर है, सिलेक्शन नहीं हुए, सारे टीचर्स आपके साथ हैं और सभी ने मीटिंग करके ये डिसाइड किया है कि एक प्रोटेस्ट होगा और ये हैशटैग जो है कल से आपको ट्रेंड कराना है। तो एक तो अपडेट ही है। बाकी यहाँ पर देखिए चारों तरफ ये चीज़ें फैल चुकी हैं। आरआरबी Ntpc Result पर अभ्यर्थियों ने खड़े किए सवाल, पीएम मोदी को युवा मंच ने भेजा पत्र। तो कल आपको ट्विटर कैंपेन में जो है पूरा सपोर्ट करना है। बाकी जो भी अपडेट होगा आपको बता दूंगा। Group d वालों को फिर से बोलूंगा अपने पढ़ाई पर ध्यान दें और आपका सिलेक्शन बिल्कुल होगा, हंड्रेड परसेंट होगा। Group d में ऐसा ज़्यादा झमेला नहीं है। मैं आपको फिर से बोल दूं, जिनका सिलेक्शन Ntpc में नहीं हुआ है वो Group d पर फोकस करें और पूरी लगन और मेहनत से अपनी पढ़ाई जारी रखें।